आपके लिए दोस्तों थोड़ा बहुत योगदान टैसरीज के माध्यम से हम भी कर रहे हैं आपने देखा होगा मैंने आपको जीस के टैसरीज दी पिसले कुछ दिनों और आज हम देखेंगे उत्राखंड सामानने अध्यन भाग 161 देखें उत्राखंड जीके टेस्ट के 161 पार्ट अपलोड हो चुके हैं सामानने अध्यन के 124 भाग अपलोड हो चुके हैं और सामानने हिंदी के 130 प्लस जो टेस्ट हैं वो यूट्यूब पर अपलोड हो चुके हैं अगर आप केवल इंग टेस्सरीजों को भी फॉलो करते हैं आगामे गुरूप सी एक्जाम के लिए तो बहुत हेल्प आपको मिलेगी और खासकर जो आपका जो EO और TI का एक्जाम होना है ये भी आपका One Day एक्जाम है इसमें भी आपका GS और सामानने हिंदी ही पूछी जानी है तो आप सभी लोगों के बार-बार मैसेज आ रहे थे कि जो UKPSC EO TI है इसके लिए टेस्सरीज कब से आएगी तो इसकी जो फुल लेंथ टेस्सरीज है वो आपकी 16 अक्टूबर सोंगवार से प्रारंब हो जाएगी इसमें आपको टोटल 20 टेस्ट मिलेंगे जिसमें सामानने अदिन के 10 पेपर होंगे फुल लेंथ होंगे 200 कोश्चन और सामानने इंदी के 10 पेपर होंगे फुल लेंथ होंगे हर पेपर में 100 कोश्चन होगा ठीक है तो यानि कि full lengthy practice है रहेंगे आपके EO और TI exam के लिए और latest UKPSC के pattern पर और जैसा वो आपका एक बोलते है ना जो उसका level रहता है UKPSC के पेपरों का जैसा pattern वो पिसले exam हों में follow कर रहा है तो उसी के आधार पर सभी test region आपको मिलने वाली है इस course को launch किया जाएगा 9 October यानि कि आने वाला जो सवंबार है पर सभी course launch हो जाएगा application store पर आप लोग जल्दी इसमें enroll कर लीजिएगा दोस्तों क्योंकि प्रारेंब में enroll करने वाले students को 50 रुपीज इसमें discount मिलेगा बाद में course के prices जो है increase हो जाएगी मैं पहले ही बता रहा इसलिए इस course को हम एक हपते पहले ही launch कर रहे है और बाकि देखे दोस्तों आज का जो day है काफी अच्छा था क्योंकि आज आपने देखा होगा एक नई vacancy निकली थी और यह नई vacancy थी आपकी सहायक किरसी अधिकारी की जो की उत्रागंटों लोग से वाएग नहीं निकाला जैसे कि जिसकी BSC थी और साथ ही जिसका BSC agriculture है केवल उनी लोगों को उसमें मौका मिलेगा Humanities वालों को भी परिशान होने की कोई आवशक्ता नहीं है Arts Stream वाले जो भी अभ्यरती है उनके लिए भी UK SSS से जल्दी ही graduate level जो एक्जाम है दोस्तों उसका फॉर्म आने वाला है यानि कि जो पिछला फॉर्म आया था ग्राम विकास जदिगारी ग्राम पंचार विकास जदिगारी और अमने पत थे ऐसे ही फिर से इसना तक इस तरिया भरती आने वाली आपकी तो आप लोग महनत करते रहिए और continuity बना के रखिए आपका कोई भी exam दोस्तों ऐसा नहीं है जो नहीं निकलेगा बट आपको work hard करना है smart work करना है और साथी continuity बना के रखना है अगर एक आपने fixed discipline और routine बना दिया 6 मेने एक साल तो यकीन मानी उत्रागन का कोई भी paper आप आँख बंद करके निकाल सकते हैं लेकिन उसके लिए बहुत ज़ादा आपको अंदर से dedication, self motivation और patience रखना होगा बस यह जब follow कर लो भईया आराम से exam निकल जाता है ज़्यादा अब राने के आउशकता नहीं है बाके जिन लोगों का बंदी रक्षक का exam है बंदी रक्षक के जो 25 practice sets थे वो complete हो चुके है बट अभी भी आप बंदी रक्षक के paper से पहले दिन तक इन practice sets को लए सकते हैं अवेल कर सकते हैं और इनको अटाइम कर सकते हैं अपने time के हिसाब स सबी practice set आपको मिल जाएंगे application store पर तो जिनका बंदी रक्षक का paper है और जिनोंने test series नहीं लगाये थी वो लोग भी भाई है इसको ज़रूर time करें ठीक है बाके चलिए शुरू करेंगे आज test काफी महत्तवपूंग test है आज उत्राखंट जीके test देखेंगे और आगे बढ वाले ही आपस में competition करेंगे तो vacancies आप देख सकते हैं जो सबसे पहली जो vacancy थी दोस्तों इसमें वो थी आपकी सहाय किरसी अधिकारी हाल में यह आपने देखा होगा सहाय किरसी अधिकारी की vacancy UK SSSC ने भी निकाली थी लेकिन वो grade 1 की थी grade 3 है तो grade 1 में अंतर होता है वो level 7 क यह level 5 की यह 4 की होगी ठीक है तो यह अंतर होता है तो अच्छा मोगा है बाई जहां पर आपको देखें उत्रागर में कोई भी नौकरी मिलना बहुत बगी बात है उत्रागर में आपको starting में group D भी मिल जाए तो आपको join करना चाहिए उसके सासाथ आगे की तहियारी करना च जाने की अपनी आकांचा और मेहनत को हमेशा प्रियास्तरत रखना चाहिए बागी देखें क्योंकि यहां पर उंट के मुह में जीला जैसी कंडिशन है वह वेकेंसी बहुत कमाती है और एक्जाम और जोइनिंग बहुत लेट होता है तो इसके इसाब से जो भी वेकेंसी आ आपके सामने स्क्रीन पे डिका है तो पहला क्वेस पहले और उत्राघंड राज जी कि पहली वर्चुल्ड ट्रैफिक चालान कोर्ट कहां पर सुरूए है बहुत अच्छा क्वेशन है और दीखें वर्चुल ट्रैफिक चालान कोर्ट सबसे पहले तो इस टर्म को समझे कि है क्या virtual traffic चालान court का मतलब है जैसे कि दोस्तों आज कल आपने देखा होगा या कभी भी आपने देखा होगा कि कभी हमारा चालान हो जाता है पुलीस वाले हमारा चालान कर लेते हैं और चालान अगर हम वहाँ पर on the spot जमानी करते थे तो पुलीस वाले उसको offline court में बेज देते थे ठीक है फिर हमको court में जाके वकीलों का चक्कर करके उस चालान को छुडाना पड़ता था बट अब ऐसा नहीं है अगर पुलीस को आप चालान सब्मिट नहीं करते हैं और पुलीस आपका चालान court में डाल देते हैं यानि कि आप court में जाने के बाद भी online इस payment को कर सकते हैं court वगरा जाने के जन्जक से बस सकते हैं यानि कि online मात्यम से ही अपने court के चालान का भुकतान यही virtual traffic चालान court है और यह सबसे पहले सुरू हुई थी देरादुन में ठीक है कारवेट राष्टे उध्यान कितने वर्ग के किलोमीटर में फैला हुआ है तो बताने आपने जो कारवेट नैसनल पार्ग है यह कितने वर्ग के किलोमीटर में विस्तरित है ठीक है तो कारवेट नैसनल पार्ग अगर मैं बात करूँ तो Carbid जो National Park है यह आपका विस्तरित है 520 वर्गी किलोमीटर में ठीक है Option B इसका राइड आंसर हो जाएगा Option B बिल्कुल सही है 520 वर्गी किलोमीटर Carbid National Park की स्थाफना होई थी 1936 में इसका प्रार्मबिक जो नाम था वो था Haley National Park बाद में इसका नाम नर्रामगंगा नेशनल पार्क किया गया और फिर कालांथर में जिम कार्वेड इसको नाम दिया गया और ये जो पार्क है वहिए ये दो जनपदों में फैला हुआ है नैनिताल और पॉलिजन पद में ठीक है और इस पार्क के बीचो बीच एक मार्ग भी गुजरता है जिसको हम जानते हैं कंडी मार्ग जो कि प्रिटी स्कालीन बनाया गया था कंडी मार्ग जो कि रामनगर को जोगलता है वही या कोट दौर से तो important question है अच्छे से या देखना कार्वेट राष्टे वद्यान कितने वर के किलोमेटर में है तो यह आपका 520 वर के किलोमेटर में है चले आगे बढ़ेंगे अगले question के तरब निम्न मैंसे उत्राखिंड में एक लोक गीत नहीं है देखे उत्राखिंड का आर्ट एन कल्चर एक ऐसा topic है दोस्तों जहां से बहुत question बनते हैं और बच्चे इस पर focus नहीं करते है भाई आर्ट एन कल्चर आपका बिल्कुल clear होना चाहिए यहां से बहुत question बनते हैं अग अच्छे से इसको आपने follow करना है अब दिये गए विकल्पों में अगर ध्यान से देखते हैं दोस्तों तो जो छोलिया है छोलिया किसी भी प्रकार का लोक गीत नहीं है छोलिया क्या है छोलिया एक निरित्य है कुमाओ छेत्र का एक युद्ध कौसल निरित्य है ध्यान ल देखी हुए है तो छोलिया एक निरित्य है लोक गीत नहीं है बांकि नियोली कुलाचार खुदेल ये सभी लोक गीत है चले आगे पगएंगे अगले कोश्चन के तरब अगला कोश्चन है भाई उतराखंड विधान सभा में अनुसूची जनजाती के लिए आर prost two seat कौन कौन सी है बताइए तो उतराखंड में जो अनुसूची जनजाती के लिए दो सीट है और कहा कही की की गई है तो विदानसभा की बात हो रहे हैं आप सभी को पता है उत्राघण में टोटल विदानसभा सीटे हैं सत्तर पहले एक एंगलो इंडियन भी होता था जिसको समाप्त कर दिया गया ठीक है आप नहीं है केवल सत्तर सीटे होती है और इन सत्तर सीटों में से केवल दो सीटे ऐसी ह जो सेडूल ट्राइब यानिकि अनुसुचित जन जाती के लिए आरक्षित हैं और ये दो सीटे हैं वहिया एक तो है हमारी देरादुन की चक्राता सीट और दूसरी है उधमशे नगर की नानक मत्ता सीट यानिकि इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option C देरादुन औ और उधमशे नगर की दो सीट है इसमें आरक्षित है ठीक है तेरादुन की कौनसी चक्राता और उधमशे नगर की कौनसी सीट नानक मत्ता ये दोनों ही सीट है आपकी उत्राखण में विधान सबा में आरक्षित है और वहीं question अगर बनता है कि schedule cast के लिए यानिकि SC अनुस बार बार एक्जाम में बनते हैं चलिए अगला question बोलता है निमन में निूनतम वर्सा वाला छेतर कौन सा है उत्राखण में बताईए कौन सा भोगलिक छेतर है दिये गए विगलपों में जहां पर सबसे कम बारिस होती है पूरे साल भर में और सत वर्सा की बात की जारी है तो औसत वर्सा की अगर हम देखते है measurement तो सबसे कम जो वर्सा होती है वो option C इसका right answer जगा ट्रांस हिमालाई जो आपका area है दोस्तों यहाँ पर सबसे कम बारिस होती है ठीक है और वहीं पर question बनता कि सबसे ज़्यादा जो वर्सा वाला इस्तान है तो maximum जो हमारी rainfall होता है व next question है British कड्वाल, British कुमाओं में पहली बार भूबंदोबस किसने कर आया था तो देखे बहुत अच्छा question है भूबंदोबस देखे पहले भी होते थे चंदकाल में भी अमने पढ़ा और भूबंदोबस किसने कर आ था रतनचंद ने कर आया था ठीक है चंदकाल का पहला एडवर्ड गार्डनर और एडवर्ड गार्डनर ने ही पहला भू बंदोबस करा है था कुमाओ जेतर में ठीक है बिल्टिस कुमाओ पूछ रहा है ना बिल्टिस कुमाओ क्योंकि गडवाल भी बिल्टिस कुमाओ का ही बागता उस्सों में गडवाल एक अलग जनपत था ले ही करवाता है जिसमें विलियम ट्रेल का सबसे ज़्यादा फेमस जो भूमी बंदुबस था हो ता पच साला या पंच साला भूमी बंदुबस चीक है यह पंच साला भूमी बंदुबस इसी को 80 साला भूमी बंदुबस भी कहा जाता है क्योंकि यह 823 में हुआ था और 823 के इस आप से अगर हम देखें दोस्तों, तो समवद कितना चल ला था, 1880, क्योंकि जो समवद होता है, हम इसा 57 साल आगे होता है, है ना, तो इसलिए 15 साला बंदोबस को 80 साला बंदोबस भी कहा जाता है, चलिए आगे पगेंगे अगले कोस्टिन की तरब, किस वर्थ सो गोविंद बल्लब पन्त को केंद्री या ग्रह मंत्री का पद दिया गया था, तो गोविंद बल्लब पन्त जी केंद्री या ग्रह मंत्री कब बने थे, तो गोविंद बल्लब पन्त देखें, बने थे हमारे होम मिनिस्टर, सबसे पहले 1955 में, तो ऑप्शन डीस का राइड आंसल जगा और 1955 कोशिएन और भी नीकल के आते हैं गोविंद भनलब पन्त जी से पन्त जी पहली बार हमारा सउंक्त प्रांत के मुख्यमंतरी कब बने थे तो 1937 Hanukhan प्रांति के मुख्य मंत्री बने थे, गोविंद बलब पंत जी को भारत रतन कब मिला था, ये कोश्चन भी बनता है, तो 1957 में इनको भारत का सबसे बड़ा नागरिक सम्मान मिला था, भारत रतन, ठीक है, तो very important question है, और गोविंद बलब पंत जी को देखे दोस्तों, गोविं गोविंद बलब पंत जो है, ये कासीपूर में हमेशा डेरा डाले रहते थे, इसलिए कासीपूर को अंगरेज चिल के बोलते थे, गोविंद गर, ठीक है, गोविंद गर, question भी बन सकता है, कि अंगरेज किस इस्तल को गोविंद गर कहते थे, नैनिताल, अलमोगा, अगले question की तरब, next question की तरब पढ़ते हैं, अगला question है, निम्न मैंसे पश्चिमी कुमाओनी वर्गी की एक बोली है, तो बताए इनिम्न मैंसे जो पश्चिमी कुमाओनी वर्गी की बोली है, वो कौन सी है, देखिए कुमाओनी वर्गी को चार भागों में बाटा गया है, जो चार भागों में बाट आगे है इसमें आए आपका पश्चीमी कुमाउनी वर्ग धक्षिनी और पूर्वी कुमाउनी वर्ग पूर्वी कुमाउनी वर्ग की बोली पूछ रहा है ये सभी पूर्वी कुमाओं की बोली है, ठीक है, पूर्वी, पूर्वी कुमाओं की बोली है, असकोटी सिराली और कुमाईया, बहुत इंपोर्टन है, द्यान रखेगा, ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे, अगले कोश्चिन की तरह, वैसे जोहारी जो बोली है, यह उत्त पूर्व, उत्राखण का नाम मिलता है, तो राइट आंफर हो जगा इसका है, दोस्तों, option C, प्रियाग जो प्रसेस्थी है, प्रियाग प्रसेस्थी में, उत्राखण का नाम कद्किल पूर्व मिलता है, तो option C, बिल्कुल सही उत्तर है, देखिए, ऐसे question एक्जाम में बनत है, अब reason क्या है, इसको काफर बात बोलने का है, बनाने का, तो काफर बात का देखिए, जो डेम होता है, gravity डेम होता है, concrete डेम होता है, काफर डेम होता है, काफर का मतलब होता है, दोस्तों, जो हमारा cement के concrete से बनके, एक क्रितरिन पहाड बनाए जाता है, पहाड के जो संदस बनाए गया इक material से यानि कि मिट्टी पर्थर जो भी सामान था उससे उसमें कोई भी concrete नहीं किया गया तो इसका में रिजातन था काफर बाद बनाने का टीहरी डेम को भुकम्प से सुरक्षा के लिए एक question बनता है टीहरी को राष्टर के गाउं की संग्या दी जाती है टीहरी गाउं को राष्टर को समर्पित कब किया गया था तो 2006 में इसको समर्पित किया गया था टीहरी डेम की total जो capacity है तो 2400 मेगावाट के इसकी total capacity है टीहरी डेम का जो design बनाए था प्रॉफेसर जेम्स बूम ने बनाए था टीहरी डेम को योजना आयोक से security कब मिली थी तो 1972 1972 में मिली थी यह हर पॉइंट आपको याद रखना है Russia 1986 में मदद करता है टीहरी डेम के रख रखाओ के लिए THDC का गठन किया गया उन्नीस सो अठासी में ठीक है THDC टीहरी hydro development corporation तो यह भी important point है बार-बार exam question बनता है इससे इसलिए मैंने discuss किया चलिए आगे पकिंगे अगले question की तिरब 2011 की जंगर्णा की अनुसार उत्राखण का जंसंक्या की दरिश्टी से उत्राखण में इस्तान कौन सा था अब देखे इसमें बच्चे बहुत confusion होते हैं confused में रहते हैं जो जंगर्णा से question बनता है confusion क्या रहता है confusion नी रहता है कि जो आंकडल से question बनता है वो किस आधार पर बनेंगे, maximum time आप देखना दोस्तों, exam में जो भी आपका question बनता है न, वो 2011 के आधार पर ही बनता है, जैसे यहाँ पर पूछ रहा है, ऐसे कभी लिंगानुपात का question बनता है, बाल लिंगानुपात का बनता है, साक्षरता का बनता है, और इसके अलावा छेतर फल क हिसाब से question बनता है, तो आपको हमेशा 2011 के आंकरों के हिसाब से ही जाना चाहिए, और यहाँ पर 2011 में उत्राघंड का देजवर में जन्संख्या में जो इस्तान था, वो 20 हुआ इस्तान था, ओप्शन 20 का रहे डांसर है, 20th place पे था उत्राघंड, अगले question की तरफ बढ़े कितनी category में divide किया गया है, तो बहुत important question है, आने वाले exam में आ सकता है, देखिए इसमें सहरों को तीन categories में divide किया गया है, ठीक है, तीन categories, और तीन categories कौन से हैं, category A, category B, और category C, ठीक है, जो हमी नई पर्येटन नीती आए थी, category A में जो है ज़्यादा टूरिजम वाले cities हैं, ज पालसी चगरादा वगरा इसमें, धुमा गोट हो गया आपका ठीक है, और तीरी का दनौल्टी वगरा हो गया, तो यह B में रखे गए हैं, C में दोस्तों बहुत दुर्गम places को रखे गया है, जैसे कि उत्तरकासी का area, चमोली हो गया, चमपावत हो गया, पिथोरागर पार यह सबी हमारे C में रखे गए हैं, तो उत्राघंट परेटर नीती 2023 के तहत, सहरों को तीन स्रेंगियों में विभाजीत किया गया है, ठीक है, वेरी इंपोर्टन कोश्यन है, अच्छे से, मैंने यह current defer में आपको किला था, current defer का मैं इसलिए बोला हूँ कि course आपका जो application store पर उसके बाद lifetime आपका access रेगा, उस course में जनवरी 2023 से उत्राघंट जी के उत्राघंट करेंट defer साथी national इंटरनेशनल करेंट defer upload किये गए हैं, ठीक है, जनवरी 2023 से अभी तक के, तो आप लोग इस course को ज़रूर दीजिएगा, बहुत important है, question बोलता है कि उत्राघंट के एक cricket खि खिलागी नहीं हैं, तो ध्यान से अगर देखें इस question को दोस्तों, तो हमारी जो स्वेता बर्मा ये cricket खिलागी है, सनेह लाणा भी हमारी खिलागी है, एकता बिश्ट भी हमारी cricket खिलागी है, मांसी नेगी का संबंद है, athletics से, ठीक है, किस से संबंद हैंगा, ये एक athlete है, ज जोकि एथलीट है, एथलेटिक से इनका संबन्द है, चलिए आगे बढ़ेंगे अगले question की तरब, next question बोलता है देखिए बहुत अच्छा question है, निम्न कतनों पर विचार करें और सही कूट चुने, देखिए आपको कथन दिए गए हैं, आपको इन कतनों को देखना है ध्यान और इसके बाद सही कूट इसमें चुनना है, ठीक है, अब पूरा तो यह आएगा नहीं, थोड़ा इसको जूम कम करना पड़ेगा तब दिखे गए, ठीक है, थोड़ा और कम करना पड़ेगा इसमें, चलिए बताई आप इसका answer, तो पहला कतन देखिए, नंदा राजजात राजजे की सबसे लंबी धार्मिक यात्रा है, तो पहला कतन जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, फर्स्ट कतन तो बिल्कुल सही है, यह सबसे लंबी धार्मिक जात मानी जाती है, इसका अंतिम पुड़ाव हेमकुंड है, देखे, इसका अंतिम पुड़ाव हेमकुंड नही बिल्कुल सही है, चौसिंग्या जो मेड़ा होता है, इसका आकर्चनर का केंदर होता है, इसमें माता का सरिंगा सामगरी रखी जाती है, चौसिंग्या मेड़ा से यात्रा के लिए इसलिए सेलेक्ट होता है, क्योंकि भीर दुर्गम इस्तनों पे आसानी से चड़ी जाती है, यह माता के ससुराल से माईके तक की विदाई का स्वरूप है यह बिल्कुल गलत है यह माता नंदा के माईके से ससुराल कहना कि ससुराल से माईके कह ठीक है माईके से ससुराल इसमें माता विदा होती है माईके से ससुराल के लिए तो कैलास उनका ससुराल है ठीक है मैंने आप वो उत्राखंड की धार्मी की यात्राओं में भी बता है और वो गीद भी गाती है उसमेटिक है जाबे तू कहला से ओ द्यूलो मैं मुंगेरी का खेली तो ये ऐसे एक सौंग वहाँ पर गाई जाते कि जा रही है इतने भरते है निरजन केलास में जा रही है जहां पर एक भाणरा भी नहीं दिखता है और कैसे तूस केलास में अपने दिन भिताएगा तो ऐसा बोलके गाओं की महला है बहुत हों जाती है तो माईके से ससुराल विदाई है तो इसमें statement गलत है इसमें ससुराल से माईके दिया तो ये नहीं होगा तो केवल एक और तीन जो statement है ये सही हो जाएगा इसमें ठीक है तो option C इसका right answer हो जाएगा only first and third इसमें right है उत्रागण की धार्मी क्यात्राएं वाला वीडियो मेंने यूटूब पे भी upload किया है आप लोग ज़रूर देखेगा बहुत ज़्यादा helpful है आप लोगों को बड़ा मज़ा आएगा उसको देखने में ज़रूर देखेगा चलिए आगे बढ़ेंगे अगले question की तरह अगला question बोलता है भाई पटवारी को किस वरस नागरिक पुलिस की सक्तियां दी गई थी अब ये question मैंने इसलिए रखा देखेगे कुछ लोग बोलेंगे कि ये question तो हर exam में पूछा जाता है तो क्या नया है इस question में ठीक है लेकिन जो प्रारिमिक पटवारी थे इनका काम केवल और केवल राजस्व को collect करना था जो भी भूमी का राजस्व था ना और उसको collect करना था उस समय पटवारी के पास पुलिस की सक्तियां नहीं थी प्रारिमिक में जब विलियम ट्रेल पटवारी की नियुकती करता है लेकिन जब 1874 में 1874 में बिटिस कमिस्णर हैंडरी रेमजी को ये लगता है कि पहाल की जो जनता है भाई बहुत सीधी साधी है पहाली दोग ज़्यादा क्राइम हो गएरा नहीं करते है तो वहाँ पर अलग से पुलिस इस्टेशन या थानों की ज़रुवत नहीं है जिससे की गौवर्मेंट की जो एक्सपेंटिचर है वो भी कम होंगे तो इसने एक दिमाग लगा है इसने सोचा कि जो पहाली चेत्रों में राजस्व कलेक्ट करने वाले पटवारी है क्योंना उनको मैं एक अमेंडमेंट करके पुलिस की सक्तियां भी दे देता हूँ यानि कि जो थानों में पुलिस ऐसा ही होता था उस पुलिस ऐसा ही के बराबर ही पावर पटवारी को भी दे दी 1874 में किसने हैंडरी रेमजे ने तो राजस्व पुलिस ब्यवस्ता सुनू करने वाला कमिशनर पूछेगा तो राजस्व पुलिस ब्यवस्ता या पटवारी को नागरिक पुलिस की सक्तिया कब मिली 1874 में और किसने दी हैंडरी रेमजे ने वहीं अगर एक्जाम में केवल कोश्चन बनता है कि सर्व प्रतम पटवारी की न्यूकती या बिल्तिस काल में पटवारी की न्यूकती किसने की थी तो आपका आंसर उजएगा विलियम क्रेल दोनों पॉइंटों को अलगलग समझे पटवारी सब्द जो था प्रार्म में क केवल केवल भू राजस्वा कलेक्ट करने के लिए बनाया गया था इसको राजस्वा पुलीस की सक्तियां किसने दी हेंडी रैमजी ने 1874 में तो यह इंपोड़ेंट पॉइंट है अच्छे से इसको आप याद रखिएगा चलिए आगे बढ़िंगे अगली कोशिन की हायर एजुकेशनल इंस्टिटूट से रिलेट करता है समर्थ पॉटल तो ऑप्शन ही बिल्कुल सही उत्तर है चलिए आगे बढ़िंगे अगले कोशिन की तरफ नेक्स्ट कोशिन बोलता है उत्राघंड जै विवित्ता बोर्ड कहां इस्तित है तो देखे जै विवित्ता बोर्ड तो बायो डैवर्सिटी जो हमारा बोर्ड है दोस्तों उत्राघंड का ये आपका इस्तित है धेरादुन में, ठीक है, option है इसका right answer हो जाएगा, धेरादुन में इस्तित है, उत्राघंड जय विवित्ता बोर्ड, तो option है बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है, काफी लोगों को दीक है, उरेडा में भी confusion रहता है, कुछ पूरानी किताबों में, उरेडा का मुख् अक्षे उर्जा एजेंसी है, वो देरादुन में इस्तित है, पठेल नगर में, ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे अगले question की तरब, खाते सुरक्षा सूचकांग 2023 में, उत्राघंड का देश में क्या इस्तान रहा है, तो देखे, 2023 में खाते सुरक्षा सूचकांग जून 2023 में इसको रिलीज किया गया था, और food safety index, इसमें उत्राघंड का देश बर में इस्तान रहा था, 111, ठीक है, option C इसका right answer है, 11th position पे रहा था उत्राघंड, तो option C इसका सही उत्तर हो जाएगा, next question की तरब बढ़ते हैं, वन आगनी के मामलों में, हिमालाई राज्यों में उ परियावरण संबंदी जो अपराद होते हैं, जैसे कि बिना पर्मीशन के जंगलों के पेर काटना, और अन्य जो हमारे समविदन सील जंगल है, उनको नश्ट करना, तो परियावरण संबंदी जो अधिक अपराद थे, इसमें भी उत्राघंड का देश बर में पहाली इसके साथ वनागनी के मामले में भी उत्राघंड का देश में पहला इस्तान रहा, जंगलों के आग सबसे ज़्यादा पहाली राच्यों में, उत्राघंड में ही लगते है, हिमालही राच्ये का मतलब पहाली राच्ये बे, तो ऑप्शन ए, इसका राइड आंसर है, चलिए ये हाल में ही इस पुस्तक को लॉंच किया गया था विमोचन किया गया था इस पुस्तक का और इस पुस्तक को लिखने वाले जो राइटर है ये मसूरी में रहते हैं अब मसूरी में कौन रहता है ये आप रिलेट कर लो दिये गए विकल्पों में से सिर्फ एक बंदे हैं जो इनका एक बहुत important उपन्यास है The Room on the Roof 17 साल की उम्र में उनने ये उपन्यास लीगा इसके अलावा देखे रस्किन बॉंड की बहुत सी रचना है मैंने रस्किन बॉंड पर वीडियो दी हुई है देखे अगर आपको साहित्तेकारों की वीडियो देखना है सब प्लेलिस्ट आपकी यूट्यूब पर बनी हुई है आप प्लेलिस्टों के वीडियो को वाच कीजिए आपका उत्राघंट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा उत्राघंट का कोई भी क्वेश्चन नहीं रहेगा उसके साथ साथ जो अमारी उत्राघंट जी के वन लाइनर एबुक लेते हैं जिसके पार्ट वन से लेकर फोर तक है ठीक है तो चार भागों में एबुक है वो अगर वो चारों एबुक लेकर आप रिविजन करते हैं आज था उत्राघंट जी के टेस्ट भाग 161 ठीक है रिविजन ऐसे होते रहेगा सारी GS के टेस्ट सीरीज जो चल दिये जाएंगे जल्दी ही और आपको मैं इतना ही बोलना चाहता हूँ जो भी टेस्ट परीज आ रहे है उसको आप बहुत अच्छे तरीके से बहुत सीरियस होके फॉलो कीजिए जो एप्लिकेशन इस्टोर पे भी आएगी फुल लेंट ट्रैक्टिस सेट तो आपको थोड़ा बहुत देखे डेटिकेशन बहुत ज़रूरी है अगर आप डेडिकेशन नहीं दिखाएंगे ना किसी भी चीज के लिए तो आपको वो चीज नहीं मिल पाएगी आप पाते पाते रह जाएंगे उस चीज को थोगा आथ से खिसल जाएगी तो हमेशा एक दो नंबर तीन नंबर से जो केंडिडेट रुखते हैं तो मैं बोलना चाहूंगा थोगा डेडिकेशन और अपना जो एनर्जी लेवल हो उसको बगाईए सेल्फ मोटिवेशन सेल्फ कॉन्फिडेंस जादा रखिए अपना ठीक है एक्जाम कभी भी मैं बोलता हूँ कोई भी एक्जाम जिन्दगी से बड़ा नहीं होता एक्जाम जस्ट एक पार्ट है आगको एक इंप्लोइमेंट देने के लिए और उस इंप्लोइमेंट की चक्तर में आप बहुत अथा इस्ट्रेस लेता है और इस्ट्रेस का क्या होता कि आप बिल्कुल सफल हो जाएंगे बागी दोस्तों जाने से पहले हमेशा की तरह बोलना चाहूंगा यार अपने जीवन में कम से कम एक पर लगाएं कम से कम एक तो लगाएं और लोगों को भी इसके लिए अवेर करें मोटिवेट करें अपने घर के आसपास और जहां भी घूमने जाते हैं वहाँ पर स्वच्छता का विसेज ध्यान रखें बागी बागी जिनका बंदी रक्षेक का एक्जाम है बंदी रक्षेक एक्जाम वा या जो भी इंफर्मेशन होगी मैं यूट्यूब के कम्यूनिटी बॉक्स में या टेलीग्राम चैनल पर सेयर कर दोंगा हमारा टेलीग्राम ग्रूप भी ज़रूर जोइन कीजिएगा दोस्तों चैनल को उस पर आपको आपडेट मिलते रहते हैं अपना ध्यान रखेगा अच्छे से स्टडी कीजिएगा मिलेंगे आपको नेक्स सेसन में तिल देन जय हिंद जय देव भूमी सुद्रात रिंट गॉड ब्लेस यू अल